आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel DG for tech पे। प्लीज इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन आइकन जरूर से प्रेस करें। अब मैं आपको अपने चैनल के अबाउट पे लेके चलता हूं। यहां पर आप मेरे चैनल का डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं और मेरे सारे सोशल प्लेटफॉर्म के लिंक आपको यहां पर अवेलेबल है, जैसे कि Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, Pinterest, XDA, Reddit, Tumblr, Amazon, Flipkart. और मेरे ऑल्टरनेटिव चैनल्स पे ले चलता हूं। मेरे तीन ऑल्टरनेटिव चैनल है, प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकॉन क्लिक करें, ऑल नोटिफिकेशन आइकॉन जरूर से क्लिक करें। मेरे चैनल पे आपको प्लेलिस्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप sale video, custom ROM, game, unboxing, tech news और चैनल इंट्रो वगैरह वीडियो देख सकते हैं। इस चैनल पे आपको लेटेस्ट टू लेटेस्ट वीडियो देखने को मिलता है, आप देख सकते हैं। डेली बेसिस पे मैं आपके लिए कस्टम रोम के रिव्यू लेके आता हूं, जो आपको बहुत ही ज्यादा लेटेस्ट अपडेट के साथ मिलते हैं, जो कहीं देखने को नहीं मिलता है। इतना लेटेस्ट अपडेट आपको मेरे चैनल पे देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो पे हम आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको इस रोम का अबाउट लेके चलता हूं। अबाउट पे आप देख सकते हैं हमारा डिवाइस यहां पर दिख रहा है, रेडमी लिखा, Redmi Note 4 मिल जाएगा आपको। देखिए Redmi Note 4 MIUI version है 11.0.6.0, Android 10 के ऊपर है और छठवां महीना 2000 है ना 2022 का सिक्योरिटी पैच आपको इसमें मिल रहा है। तीन जीबी वाला वेरिएंट है, टू जीबी, टू गीगाहर्ट्ज का प्रोसेसर है, स्नैपड्रैगन 625 और कर्नल 3.18 का यूज करके दिया गया है। तो इससे सबसे अच्छी बात यह है कि पहली बात तो कर्नल ओवरक्लॉक नहीं किया गया है, भले पुराना कर्नल है 3.18 का, जो गेमिंग के लिए काफी अच्छा माना जाता है। मतलब MIUI port based ROM में, कस्टम रोम पे आप ये मत बोलिएंगे कि मेरे को तीन, तीन दशमलव अट्ठारह अंडरग्राउंड चाहिए। मी पोर्ट ऐप पे अगर आपको गेम खेलना है तो 3.18 कर्नल है, मतलब आराम से आपको गेम का मजा ले सकते हैं। और Android 10 वर्जन जो है मी पोर्ट के लिए काफी स्टेबल और लैग फ्री माना जाता है गेमिंग के लिए। कर्नल ओवरक्लॉक नहीं किया गया है, ये मुझे पसंद आया। दूसरी बात, जो रैम है वर्चुअल मेमोरी का तामझाम नहीं किया, क्योंकि वर्चुअल मेमोरी वाला हमारा ये फोन का मॉडल नहीं है। अगर आप उसे इनेबल कर देते हैं तो बहुत ज़्यादा लैग देखने को मिलता है। तो ओवरऑल ये एक डिसेंट बिल्ड बनाने की कोशिश की। अब हम रिव्यूज पे आते हैं। उसके लिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये डिफॉल्ट वॉलपेपर मिलेगा आपको जब आप सेटअप करेंगे तो। अब लेफ्ट साइड पे आपको मी का पेज मिल जाएगा, आप जैसे कि देख सकते हैं मी पेज है। उसके बाद राइट साइड पे आप जो ऐप इंस्टॉल करेंगे वो आ जाएगा। वैसे आप ऐप ड्रॉअर पे भी लग सकते हैं या फिर पूरे जो आपको स्क्रीन पे चाहिए वैसा वाला सेटिंग भी रख लीजिएगा। स्वाइप डाउन करके दिखाऊं तो क्विक टाइल्स आपको पुराना ही मिलने वाला है, क्योंकि ये Android 10 है और MIUI 11 है। MIUI 12 से 12, 12.5, 13 पे आपको नया वाला क्विक टाइल्स देखने को मिलता था, जो कि इस पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, अब आगे चलते हैं और कुछ ऐप्स के डिटेल्स देखते हैं। इसमें मोस्टली MI के ऐप को हटा के गूगल का ऐप डाल दिया गया है, जो मुझे पसंद नहीं आया। MI का केवल वही ऐप को हटाना था जो एड प्रोवाइड करता है जो अनवांटेड है या फिर जो ऐप बैन है, उन्हें रिमूव करते आ, करने से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट जो मेन ऐप है उसे रिमूव करके गूगल का ऐप डालना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। फॉर एग्जाम्पल आपको गूगल का डायलर मिलता है जो कि मुझे एम आई डायलर पसंद है कॉल रिकॉर्डिंग की वजह से। गूगल मैसेज ऐप मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, एम आई का मैसेज ऐप ज़्यादा अच्छा है। उसी तरीके से एम आई का जो कैलकुलेटर है वो लाखों गुना अच्छा है गूगल के कैलकुलेटर से। उसी तरीके से एम आई का जो कैलेंडर ऐप है उसमें छुट्टियां देखने को मिलती है आपको, त्योहार है, व्हाट्सएप स्टेटस है और भी बहुत सारे हिस्ट्री पे क्या हुआ, लॉग इवेंट वगैरह वो सब देखने को मिलता है। एक से एक फीचर देखने को मिलता है जो कि इस फालतू कैलेंडर पे देखने को नहीं मिलता है। कैमरा जो है एम आई का ही कैमरा यूज किया गया है, हल्का सा इंप्रूव किया गया है, फोर के इनेबल करके दे दिया गया है। बट आपको और इंप्रूवमेंट चाहिए तो आप जी कैम यूज कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा। अब बात करते हैं जो डिफॉल्ट एम आई का ब्राउजर है वो तो रिमूव हो गया है, क्रोम ब्राउजर है, कॉन्टैक्ट ऐप भी गूगल का है जो मुझे पसंद नहीं है, फाइल मैनेजर एम आई का दिया गया है, वीडियो ऐप भी एम आई का है, म्यूजिक ऐप एम आई का दिख रहा है आपको, स्कैनर और स्क्रीन रिकॉर्डर ये सब एम आई का है, सिक्योरिटी वाला। वेदर एम आई का दिया गया, ये अच्छी बात है, यूट्यूब तो गूगल ही है। तो ये ऐप आप देख सकते हैं, इतने ऐप आपको इसमें प्री इंस्टॉल देखने को मिल रहे हैं। अब हम आते हैं अपने सेटिंग पे। तो सेटिंग पे आने के बाद अब आप देखिए यहाँ पर मैंने आपको अबाउट बता दिया है, सिस्टम ऐप अपडेटर यहाँ पर काफी अच्छे से काम कर रहा है। भले आपको यहाँ पर गेट ऐप्स ना दिखे बट आप यहाँ से इस पे आने वाले सिस्टम ऐप को अपडेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं कुछ स्टेटस अगर दिखाऊं तो यहाँ पर आप देखिए थ्री डॉट पे मैं ले जाके दिखाता हूँ अपडेट हिस्ट्री। तो देखिए मैंने ये सब अपडेट किया है, तो आप यहाँ से अपडेट एक्सेस कर लीजिएगा, ये सब ऐप आपका यहाँ से अपडेट हो जाएगा गेट ऐप के बिना ही। और यहाँ पर बताने लायक कास्ट काम कर रहा है, ब्लूटूथ वाईफाई ये तो काम कर ही रहा है, सिम कार्ड वगैरह, लॉक स्क्रीन, डिस्प्ले में कुछ बड़ा ऐसा मेजर चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। होम स्क्रीन पे आप थोड़े बहुत कस्टमाइज कर लीजिएगा जो भी लॉन्चर रिलेटेड सेटिंग्स है उसके लिए। और यहाँ पर मैं आपको बता दिया हूँ लॉक स्क्रीन, डिस्प्ले ये सब हो चुका है। अब बात करते हैं यहाँ पर वॉलपेपर एंड थीम का। तो वॉलपेपर एंड थीम जो है वो आपको ग्लोबल थीम देखने को मिलता है, मतलब ये जो स्टोर है ये ग्लोबल वाला है, प्योर चाइनीज स्टोर नहीं है। तो आप चाहे थीम निकालें, वॉलपेपर निकालें या फिर रिंगटोन, ये सब जो है आपको ग्लोबल थीम बेस्ड सर्विस देखने को मिलेगा, मतलब ग्लोबल वाला सर्वर एक्सेस करेगा। तो ये हो गया। यहाँ पर बैटरी, ऐप और पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे चलते हैं। तो पासवर्ड सिक्योरिटी पे मोस्टली जितने भी सिक्योरिटी सिस्टम है वो अच्छे से काम कर रहे हैं, कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं आएगा। यहाँ पर आपको एक नया फीचर देखने को मिलेगा, अनलॉक विथ ब्लूटूथ डिवाइस, यानी कि अगर आप स्मार्ट वॉच कैरी करते हैं तो आप उसकी मदद से भी इसे अनलॉक कर सकते हैं डिवाइस को। सिमिलरली ये फीचर यूज किया जाता है एप्पल वॉच और एप्पल ओएस के फीचर में, दोनों को सिंक्रोनाइज करके जब आप फेस पे मास्क पहनते हैं कोविड पे, तो एप्पल का जो फेस आईडी है वो काम नहीं करता है मोबाइल का, इसलिए आप वॉच से अनलॉक करते हैं। तो उसी फीचर को यहाँ देने की कोशिश की गई है, बट मैं बता रहा हूँ मैं इसे चेक नहीं कर पाया हूँ, मेरे पास स्मार्ट वॉच नहीं है। आगे बढ़ते हैं इससे बाहर। अब यहाँ पर एडिशनल डिजिटल वेलबींग स्पेशल फीचर पे आप game turbo video tool bar use कर सकते हैं। सेकंड स्पेस काम नहीं करेगा, क्रैश कर जाएगा, तो उसे यूज करने की जरूरत नहीं है। मी अकाउंट मैंने लॉगिन नहीं किया है, तो मी अकाउंट वो आपके ऊपर है, आपकी मर्जी है। यहाँ से चलते डिजिटल वेलबींग काम कर रहा है। बैटरी की बात करें तो बैटरी बैकअप अच्छी है, बेकार तो नहीं बोलेंगे। आप देख सकते हैं 29 घंटा यहाँ पर दिखा रहा है और बैटरी 82% है। तो स्टैंड बाई भी काफी अच्छा दिया गया है और 2.5 घंटे से एक्टिव भी है। ड्रेन भी आप देख सकते हैं, ग्राफ बहुत कम ही ड्रेन हुआ है। तो ऐसा कोई मेजर इसमें कंसर्न देखने को नहीं मिला है कि भाई आप डे टू डे लाइफ पे यूज ना करें। एसेबिलिटीज वगैरह डेवलपर ऑप्शन मैंने ऑन नहीं किया है, आप चाहें तो ऑन करके कुछ थोड़े बहुत और कस्टमाइज कर सकते हैं। वीडियो एंड करने से पहले मैं आपसे अगेन एक बार रिक्वेस्ट करता हूं कि जो मेरे यूट्यूब चैनल है उसे कृपया करके जरूर से सब्सक्राइब करें, जिसका नाम डिजी फॉर टेक है। मेरे ऑल्टरनेटिव यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें, मुझे सोशल प्लेटफॉर्म पे फॉलो करें और मेरे वीडियो हमेशा पूरा देखा करें। प्लेलिस्ट की मदद से आप एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा वीडियोज देख सकते हैं और मुझे सभी जगह फॉलो करके मेरे मेंबर बन के रहिए और मेरे चैनल को मोनेटाइज करने पे मदद कीजिए। अब हम इसी तरीके के अगले वीडियो पे मिलेंगे, तब तक के लिए आप मेरे चैनल पे कंटिन्यू रहें। Thank you, have a nice day.